Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। BREAKING NEWS, सरकार का बड़ा फैसला, राज्य की प्रतियोगी परीक्षाओं में आयु सीमा में दो साल की छूट। तो गवर्नमेंट ने ये एक बड़ा डिसीजन लिया है, बहुत अच्छा डिसीजन लिया है। जो कैंडिडेट्स हैं गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए ये फेवरेबल डिसीजन है। डिसीजन है कि APPER AGE LIMIT में टू इयर्स की रिलैक्सेशन दी गई है। सपोज किसी एग्जाम के लिए तीस साल, गवर्नमेंट एग्जाम के लिए तीस साल APPER AGE LIMIT थी, थर्टी इयर्स, तो अब उसे बढ़ा के थर्टी टू इयर्स कर दी गई है। तो ये गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा डिसीजन लिया है। तो अब आगे हम डिटेल्स समझते हैं कि कहाँ से ये न्यूज़ निकल कर आ रही है, कौन से गवर्नमेंट ने, कौन से राज्य सरकार ने ये फैसला लिया है। और आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें कि आप किस राज्य से बिलोंग करते हो और वहाँ पर भी ऐसे डिसीजन लेने चाहिए या सेंट्रल लेवल पर भी इस डिसीजन को ज़रूर वैलिड करना चाहिए कि ऑल ओवर इंडिया लेवल पर जो एग्जामिनेशन कंडक्ट कराए जा रहे हैं, चाहे वो टीचर के हों, चाहे वो नॉन टीचिंग स्टाफ के हो, चाहे वो किसी भी टाइप के रिक्रूटमेंट्स हो रहे हैं, सेंट्रल लेवल पर ये डिसीजन लिया जाना चाहिए कि APPER AGE LIMIT में एटलीस्ट टू इयर्स की रिलैक्सेशन दी जाए। तो चलिए पहले ये कवर कर लें कि ये कौन से स्टेट से न्यूज़ निकल कर आ रही है। तो अशोक गहलोत जी ने ये ट्वीट की है और इसी ट्वीट से बात निकल कर आ रही है कि rajastan में भर्ती परीक्षा में दो साल उम्र में छूट। rajastan सरकार की भर्ती परीक्षा में अब दो साल की छूट मिल गई है। ऐसे में जो उम्मीदवार कैंडिडेट्स निराश हो चुके थे उनके लिए एक और मौका है। दो साल नौकरियां, दो साल ना नौकरियां निकली, जो लोग सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे थे उनकी उम्र बैठे-बैठे निकल गई। अब भर्ती परीक्षा में निर्धारित सीमा के अलावा दो साल अतिरिक्त छूट दी गई है। लंबे समय से उम्मीदवारों की मांग थी कि आयु सीमा में छूट दी जाए। इसके बाद ये फैसला उम्मीदवारों के हित में लिया गया है। तो सिर्फ rajastan में ही क्यों, बाहरी जगहों पर बाकी सभी राज्यों में भी ये इम्प्लीमेंट किया जाना चाहिए और सेंट्रल लेवल पर भी ये इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए और ये मांग की जानी चाहिए। तो rajastan सरकार का बड़ा फैसला, राज्य की प्रतियोगी परीक्षाओं में आयु सीमा में दो साल की छूट दी गई है। rajastan सरकार ने युवाओं को सरकारी नौकरी में बड़ी राहत दी है। सीएम गहलोत जी ने प्रतियोगी परीक्षाओं में दो साल की उम्र सीमा में छूट दे दी है। मीन्स ऑलरेडी ये हो गया डिसीजन फाइनल। इसके बाद अब ये फैसला उम्मीदवारों के हित में लिया गया है। तो मुझे लगता है सिर्फ rajastan में ही क्यों, सभी जगह पे दो साल कोई भी नौकरी नहीं निकली, गवर्नमेंट के हो या कोई भी अच्छी बड़ी नौकरी जो है वो उनकी एडवर्टीजमेंट रिलीज नहीं हुई, वैकेंसीज आउट नहीं हुई, कुछ भी प्रोसेस नहीं हुआ, तो सिर्फ rajastan में ही क्यों, सभी राज्यों में स्टेट लेवल पर भी एज में रिलैक्सेशन APPER AGE में दी जानी चाहिए और सेंट्रल लेवल पर भी होने वाले सभी एग्जाम्स में टू इयर्स की APPER AGE में रिलैक्सेशन दी जानी चाहिए। आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें।